ਬੀਤੀ ਰਾਤ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਸਿੰਘੂ ਬਾਰਡਰ ਤੇ ਕਿਸਾਨ ਆਗੂਆਂ ਨੇ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਉਸ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਕਈ ਵੱਡੇ ਖੁਲਾਸੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਏ ਸੀ। ਉਸ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਸ਼ੱਕੀ ਵਿਅਕਤੀ ਨੂੰ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਰੂਬਰੂ ਕਰਵਾਇਆ ਗਿਆ। ਉਹ ਸ਼ੱਕੀ ਵਿਅਕਤੀ ਜਿਸ ਨੇ ਆਪਣੇ ਮੂੰਹ ਨੂੰ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੱਕ ਰੁਮਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਬੰਨ੍ਹ ਕੇ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ ਤੇ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰੁਮਾਲ ਬੰਨ੍ਹ ਕੇ ਹੀ ਉਹ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ ਤੇ ਕਈ ਵੱਡੇ ਖੁਲਾਸੇ ਉਹਨੇ ਮੀਡੀਆ ਨੂੰ ਕੀਤੇ ਕਿ 26 ਜਨਵਰੀ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਜੋ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀ ਪਰੇਡ ਹੋਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਟਰੈਕਟਰ ਪਰੇਡ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਗੋਲੀ ਚੱਲ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸਾਨ ਆਗੂਆਂ ਨੂੰ ਮਾਰਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਅਜਿਹੀਆਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਰਚੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਕਿਸਾਨੀ ਅੰਦੋਲਨ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਇਹ ਜੋ ਟਰੈਕਟਰ ਪਰੇਡ ਹੋਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਖਰਾਬੀ ਕੀਤੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਵੱਡੀ ਵਾਰਦਾਤ ਨੂੰ ਅੰਜਾਮ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਖੁਲਾਸੇ ਜਿਹੜੇ ਉਸ ਮੁੰਡੇ ਨੇ, ਉਸ ਸ਼ੱਕੀ ਵਿਅਕਤੀ ਨੇ ਕੱਲ੍ਹ ਦੀ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀਤੇ ਸੀ, ਇਸ ਦੀ ਚਾਰੇ ਪਾਸੇ ਚਰਚਾ ਚੱਲ ਰਹੀ ਸੀ ਤੇ ਉਸੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੁਣ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਮੁੰਡੇ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈ ਹੈ ਜੋ ਕਿ ਬਹੁਤ ਤੇਜ਼ੀ ਦੇ ਨਾਲ ਵਾਇਰਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਉਸ ਉਸ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਮੁੰਡਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਉਹੀ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਹੈ ਜਿਸ ਨੇ ਕੱਲ੍ਹ ਕਿਸਾਨ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ, ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਵੱਡੇ ਖੁਲਾਸੇ ਕੀਤੇ ਸੀ ਕਿ ਉਹ ਉਸ ਨੂੰ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਭੇਜਿਆ ਗਿਆ ਹੈ। ਉਸਨੇ ਇੱਕ ਪੁਲਿਸ ਅਧਿਕਾਰੀ ਦਾ ਨਾਮ ਵੀ ਲਿਆ ਸੀ, ਐਸਐਚਓ ਦਾ ਨਾਮ ਲਿਆ ਸੀ ਤੇ ਹੁਣ ਉਸ ਮੁੰਡੇ ਨੇ ਕਿਸਾਨ ਆਗੂਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੱਡੇ ਗੰਭੀਰ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਗਾ ਕੇ ਕਿਸਾਨੀ ਅੰਦੋਲਨ ਨੂੰ ਬਦਨਾਮ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਸ਼ਰਾਬ ਪੀ ਕੇ ਕੁੱਟਿਆ ਗਿਆ ਸੀ ਤੇ ਕਈ ਹੋਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ, ਤੇ ਜੋ ਖਬਰ ਕੱਲ੍ਹ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈ ਸੀ ਉਹ ਸਾਰੀ ਝੂਠੀ ਕਹਾਣੀ ਉਹਨੇ ਸੁਣਾਈ ਤੇ ਜੋ ਸੱਚ ਹੈ ਉਹ ਉਹ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਸੋ ਹੁਣ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿ ਇਹ ਮੁੰਡਾ ਉਹੀ ਹੈ ਤੇ ਇਹ ਕਿਸਾਨੀ ਅੰਦੋਲਨ ਨੂੰ ਜਾਣ ਬੁੱਝ ਕੇ ਬਦਨਾਮ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ, ਇਸ ਬਾਰੇ ਅਜੇ ਤੱਕ ਕੋਈ ਪੁਖਤਾ ਜਾਣਕਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਨਹੀਂ ਮਿਲੀ ਤੇ ਇਸ ਬਾਰੇ ਕਿਸਾਨ ਆਗੂਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਅੰਦੋਲਨ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਉਸ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸੱਚਾਈ ਹੈ ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ, ਆਮ ਜਨਤਾ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸੀ ਜਾਵੇ ਕਿ ਇਹ ਮੁੰਡਾ ਉਹੀ ਹੈ, ਇਸ ਨੇ ਜੋ ਸੱਚਾਈ ਦੱਸੀ ਹੈ, ਇਸ ਨੇ ਜੋ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਸੱਚਾਈ ਹੈ, ਹੈ ਵੀ ਜਾਂ ਫਿਰ ਨਹੀਂ।
मैं सोनीपत का योगेश सिंह 19 तारीख को मेरे मामा का लड़का हुआ था, मैं वहां पे गया था। मैं दिल्ली बस डीटीसी बस में आया था, डीटीसी बस में आया था और दिल्ली पुलिस ने मुझे वहां से पैदल नरेला से आगे भेजा था सर। 19 तारीख को शाम को साढ़े चार बजे उन्होंने, मैं वहां पे कुंडली एरिया में जा रहा था तो उन्होंने मुझे ये कहा, मैंने उनको सिर्फ इतना झूठ बोला कि यहाँ पे कोई लड़की छेड़ रहा है, हालांकि वहां कोई छेड़ रहा था। उनको ये लगा कि इन्होंने मुझे छेड़ा है, ये लड़की को छेड़ रहा है। उन्होंने मुझे लेके गए, उन्होंने फिर मुझे कैंप में ले जाके उन्होंने पहले मुझे मारा, काफी मारा, पैंट वैंट उतार के काफी मारा, फिर मुझे ट्रॉली में उल्टा लटका के बेल्टों से मारा। फिर उन्होंने अगले दिन उन्होंने मेरे से ये कहा, जो तू जो हम बोलेंगे वो करेगा। मैंने कहा ठीक है सर।
फिर उन्होंने मुझे मारने के बाद फिर उन्होंने खाना वाना खिलाया। उन्होंने फिर ये कहा हम जैसे जैसे बोलेंगे वैसे वैसे तुझे बोलना है। फिर उन्होंने मुझे रात को मारने के बाद दारू पिलाई। उन्होंने फिर मेरे से वीडियो बनाई। वीडियो बना के फिर मुझे अगले दिन वहां पे बिठाया। ठीक है, उन्होंने बोला जैसे जैसे हम बैठेंगे। मेरे साथ चार लड़के और पकड़े गए थे, एक का नाम सागर था और एक का नाम मुझे पता नहीं है। सागर ने मुझे ये कहा था कि यार मैंने कुछ कर भी नहीं रखा तब भी मुझे मारे, वो जैसे ना जैसे करके भाग गया था। फिर अगले दिन जैसे मैं उठा, उन्होंने मुझे ये बताया कि हमने तो उसको मार दिया, अब तेरे को छूटना है नहीं छूटना। फिर उन्होंने उन्होंने मुझे ये कहा कि जैसा हम बोलेंगे वैसा करना है तुझे। फिर उन्होंने अगले दिन फिर मारा मुझे दारू पी के। अगले दिन फिर दूसरे जब लड़के को मारा, उन्होंने बोला कि जैसे ही इसको मार रहे हैं वैसे ही तेरे को मारेंगे अगर तूने जैसे नहीं, हमको नहीं बोला। फिर मैंने उनको ये कहा, मैंने 112 नंबर पे भी कॉल मिलाया, मैंने उनको कहा कि मेरे को पुलिस के हवाले कर दो। उन्होंने बोला हम किसी के हला- हवाले नहीं करेंगे, हम अगर मारते हैं तो हम किसी को बताते भी नहीं, मार काट के फेंक देंगे और पता भी नहीं लगेगा। उनके पास वो लड़के हैं जो जिनके पास पहले कंप्लेंट भी है और उन्होंने पाइपों से जिस लड़के को मारा है वो अधमरी हालत में है, उसको उठा के लेके गए हैं वहां से, ट्रॉली में भी रखा था। फिर एक रात जो वहां पे दो चार लड़के हैं उन्होंने मुझे काफी मारा था, इतना ज्यादा कि दारू पिला के। फिर वो आगे गया, आगे जाके उन्होंने ये कहा कि योगेश जैसे हम तेरे को बोलेंगे तेरे को प्रेस के आगे वहां बोलना है, तो काफी सारे साथ थे। फिर मैंने एक वहां पे स्टोरी बनाई कि मुझे भाई पुलिस वाले ने ये न- ऐसे बोला कि भाई प्रदीप एस एच ओ राई थाने का ऐसे ऐसे बोला मुझे कि भाई ऐसे ऐसे टीम है ना, मेरे दस लड़के आएंगे, फायरिंग करनी है छब्बीस तारीख के बाद ये ये करना है। फिर मैंने वैसे ही बोला कि मैंने कहा अगर छूटना होगा तो मुझे इसके लिए झूठ का सहारा लेना पड़ेगा और वहां जाके जैसे जैसे मैं पुलिस को बता दूंगा कि उन्होंने मेरे से ऐसे बर्ताव करा। फिर मुझे वो अलग से रूम में ले गए, अलग से रूम में ले जाके उन्होंने फिर मुझे समझाया कि यार योगेश अगर तेरे को बोल देगा तो हम रात को छोड़ देंगे। उन्होंने मुझे ये शो नहीं होने दिया कि हमने पुलिस को कंप्लेंट दे दी है तेरी। फिर उन्होंने जब प्रेस के आगे मैंने बोला तो उन्होंने मेरे पीछे से गर्दन पे एक चुटकी भरी थी, ऐसे ऐसे भरी थी यहाँ पे ऐसे। उन्होंने मुझे यहाँ पे मार भी रखा, आंख पे भी है, उन्होंने मुझे थप्पड़ वप्पड़ भी मारे थे। फिर उन्होंने मुझे कहा अब तेरे को जैसे प्रेस में बोलना, मैंने कहा ठीक है सर, मुझे जैसे बोलना मैं वैसे बोल दूंगा। मैंने उनको बोल दिया कि भाई ऐसी ऐसी बात थी, प्रदीप सिंह एस एच ओ का दस लड़के आने थे राजधानी से और एक लड़का और आया था जो हरियाणा का है, उसने सारा पूछ के वहां पे डिटेल ली थी। फिर अ, जब मैंने बोला तब मुझे पुलिस लेके यहाँ पे आ गई थी।
इसमें कोई और लड़के शामिल हैं?
नहीं सर, मेरे साथ कोई नहीं, मैंने सिर्फ झूठी कहानी बनाई थी। जो चार लड़के हैं, एक लड़के को तो उस उन्होंने वो कह रहे थे कि हमने मार दिया, और जो दूसरा जो दूसरा है वो अभी भी उनकी कस्टडी में है। अब उनको मार रहा है नहीं है, उनको पाइपों से मारा उन्होंने।
कहाँ का है लड़का वो?
वो लड़का सर यूपी का है वो।
तुम कैसे जानते हो उसको?
सर मैं जानता नहीं, जब उसके बगल में मुझे बांध रखा था तब उसने बताया कि मैं तो बाहर से आया हूँ भाई, मैं भी किसान हूँ। और एक गंजे को और पकड़ रखा था उसने, वो टिकरी टिकरी बॉर्डर पे था वो अंचल पे, तो यहाँ पे आया था बॉर्डर पे, तो उसके पास अट्ठाईस हजार रुपए कैश और काफी सारी जैकेट्स पाई थी। वो आ, कौन सा मंदिर है, मुल आ, मुल्काना मुल्काना कोई मंदिर है, वहां से लेके आया था वो। उसने हमें ये बताया कि मैं तो किसान हूँ। उसने मेरे को डेढ़ जम, डेढ़ आकर ज, मतलब जमीन के बारे में बताया कि हम इतने हैं। उसके बाद जब उन्होंने मेरा फोन ट्रैकिंग पे डाला, उन्होंने कहा कि चंडीगढ़ से स्पेशल मेरे को बुलाया गया है। एक लड़का चंडीगढ़ से स्पेशल आया था, वो सीबीआई का लड़का था। उन्होंने बोला कि हम तो देख, हम सारे लड़के जो है पुलिस में हैं, हम तुझे मार भी देंगे, यहाँ किसी को पता नहीं लगेगा, तो इसलिए जैसा हम कह रहे हैं वैसा करो। उन्होंने मेरी अलग अलग वीडियो भी बनाई है, पर ये नहीं दिखाया कि मारते वक्त वीडियो। आप मेरे बेशक निशान दे सकते हैं, मेरा टेस्ट करवा सकते हैं, आप मेरा मेडिकल भी टेस्ट करा सकते हैं कि उन्नीस तारीख को दारू पी थी सर हमने।
अच्छा, तुम क्या नशा करते हो?
सर मैं कुछ नशा नहीं करता।
कोई नशा नहीं करते?
नहीं सर। अब नहीं सर, नहीं तो सर मेरी नहीं सर, मैं रिफ्रेश हूँ सर, कोई केस वेस नहीं।
तुम्हारे पास कोई हथियार? कोई पहले तुम्हारे ऊपर कोई केस?
आप मेरी फैमिली के और मेरा बैकग्राउंड भी चेक कर सकते हैं।
क्या है तुम्हारा बैकग्राउंड बताओ।
मेरा बैकग्राउंड, मैं नौवीं फेल हूँ सर, और मैं लड़का डेढ़ साल से खाली हूँ, ठीक है।
हम्म।
मैंने कोई हथियार नहीं करा, कोई कुछ नहीं करा सर। सिर्फ मेरे माँ बाप एक कुक हैं सर, और मम्मी एक बर्तन धोती है।
तुम्हारे माँ बाप क्या करते हैं? हम्म।
मेरा भाई मेवा में अकाउंटेंट है, सिस्टर पढ़ती है सर मेरी दिल्ली में।
हम्म हम्म।
सर मैं थोड़ा वैसे दिमाग से हूँ, मैं जॉब ज्यादा नहीं कर पाता, मैं नौवीं फेल भी हूँ, इसलिए मुझे कोई जॉब नहीं दे पाता बस।
ये बात तुम दबाव में करे दिल से करे हो? सच बताओ।
सर अपने दिल सच सच बता रहा हूँ सर, जो मेरे साथ हुआ है सर।
कोई दबाव तो नहीं तुम्हारे ऊपर?
नहीं सर, मेरे पे कोई दबाव नहीं है, कोई पुलिस वालों ने कुछ नहीं करा, कोई कुछ नहीं करा सर।
अगर कोई बेटा अगर किसी ने पुलिस वाले ने बदमाशी की है तो वो ही बता दो।
नहीं सर, कोई कुछ नहीं करा मेरे साथ, कोई कुछ नहीं करा, जो कुछ भी दबाव नहीं था सर, जो उन लोगों ने करा बस वो दबाव था।
कोई भी दबाव नहीं तुम्हारे ऊपर?
मैंने उनको बोला भी था कि मेरे पास पुलिस वालों को छोड़ दो, मेरे को पुलिस वालों के पास छोड़ दो सर, पर उन्होंने नहीं छोड़ा सर मुझे।
हम्म।
मेरे पे कोई दबाव नहीं है, कोई पुलिस वाले ने गलत काम नहीं करा सर हमारे साथ।
नहीं, कोई प्रदीप ऐसा जो बता रहे हो तुम भी।
सर प्रदीप ऐसे तो सर झूठ है सर, ऐसा कुछ है ही नहीं सर। सब कोई एस एच ओ ही नहीं है तो वो कहाँ से भेजेगा सर लड़के, कोई है ही नहीं तो कहाँ से, और जब कोई हथियार आए नहीं है तो सर आए, वो मिलेंगे कहाँ से सर?
ये ठीक है, और कुछ कहना आपको?
नहीं सर, और कुछ नहीं कहना।
ठीक है बेटा।